धर्म और राजनीति का सवाल है तो धर्म और राजनीति एक सिक्के के दो पहलू हैं। धर्म से राजनीति अलग नहीं थी और राजनीति से धर्म कभी अलग नहीं रहा, लेकिन थोड़ा सा फर्क ये था कि पहले धर्म गुरुओं का, धर्म के जानने वालों का निर्देश राजा को रहता था और राजा उनका पूरा सम्मान करता था। राजा टाइम टाइम पर, समय समय पर उनसे परामर्श करता था, उनसे जनहित की कैसे हम जनता का हित ज़्यादा करें, राज्य का हित ज़्यादा हो, इस तरह की सलाहें लिया करता था, निर्देश प्राप्त किया करता था। अब लोकतंत्र के अंदर जब से भारत आज़ाद हुआ है उसके बाद से लेके आज तक इस देश के अंदर सत्तर सालों के इतिहास में धर्म और राजनीति का जो उदय हुआ, जो डायरेक्ट धर्म और राजनीति का उदय हुआ, धार्मिक राजनीति का उदय हुआ, वो मंदिर आंदोलन से हुआ। और जब लालकृष्ण आडवाणी जी का रथ यात्रा शुरू हुई तो उसके बाद से तमाम तरह का जो धार्मिक पोलराइजेशन हुआ, तो एक दौर ऐसा आया कि जहाँ ये बात चलती थी कि भाई मुसलमान वोट जो हैं, मुस्लिम वोट जो हैं, वो पोलराइज होकर के किसी एक पार्टी को जिता देते हैं। लेकिन उसके बाद ये आज का जो दौर है, ये देखने को मिल रहा है कि 14 के इलेक्शन में, 2014 के लोकसभा में हिंदुओं का पोलराइजेशन हुआ और पूरे देश के अंदर हिंदू एकमत होकर के नरेंद्र मोदी को सपोर्ट किया मैक्सिमम, और फेस रखा गया कि हम सबका साथ सबका विकास रखेंगे, लेकिन एक्चुअल जो ध्रुवीकरण था वो हिंदू वोटों का ध्रुवीकरण था। तो सारी पार्टियां जो हैं अब इस फिराक में हैं कि कैसे ही जिनको फायदा जिस तरह के पोलराइजेशन से हो रहा है, वो धर्म के आधार पे हो या जाति के आधार पे हो, कहीं ना कहीं पोलराइज करने का प्रयास हो रहा है। तो एक पार्टी ने जब देखा कि भारतीय जनता पार्टी ने हिंदू धर्म का पोलराइजेशन करके या धार्मिक वोटों का पोलराइजेशन करके धर्म का सदुपयोग कहो या दुरुपयोग कहो, भारतीय जनता पार्टी ने बड़ी बखूबी किया। तो अब दूसरी जो पार्टियां हैं वो भी ये सोच रही हैं कि हम भी किसी तरह के पोलराइजेशन करके और अपने अपने मकसद में सत्ता पाने में कामयाब हो जाएं। तो इसमें इसमें मुझे ऐसा लगता है कि इसमें बाकी सारी पार्टियां किसी एक पार्टी को दोष नहीं देना उचित होगा, क्योंकि सारी पार्टियां जो हैं वो सत्ता के लिए ही राजनीति कर रही हैं।
जैसा आपने
वो गांधी का जमाना और था और नेहरू के जमाने के बाद तक भी ये चीजें चली और कुछ राजनीतिक लोग हमारे देश में ऐसे हुए जिन्होंने राजनीति को सेवा के रूप में लिया, सत्ता के रूप में नहीं लिया। लेकिन आज जो राजनीति हो रही है वो सेवा समाप्त सी ही हो गई है। मैं ये नहीं कहूंगा बिल्कुल समाप्त हो गई है, आज भी देश में ऐसे राजनीतिक लोग हैं जो इस देश के लिए और सेवा के लिए राजनीति में हैं, लेकिन मैक्सिमम राजनीतिक दल सत्ता की राजनीति के लिए हथ हर हथकंडा अपनाना चाहते हैं और अपना रहे हैं।
तो अयोध्या के राम मंदिर का मसला हो आचार्य जी, तो क्या ये भी एक हथकंडे के तौर पर ही देखना चाहिए कि जब गाहे गाहे बगाहे जब भी चुनावी मौसम होता है तब इस तरह की परिस्थितियां बनती हैं, मंदिर मुद्दे को हवा मिलती है?
देखिए, मंदिर मुद्दे को हवा बिल्कुल दी जाती है और फिर दी जाएगी।
उसे ख़ास तौर से मैं भारतीय जनता पार्टी का मैं नाम लेना चाहूँगा कि उन्होंने मंदिर मुद्दे को हवा इसलिए दी क्योंकि मंदिर से उनकी सत्ता आई। मंदिर मुद्दा, गाय का मुद्दा और गंगा का मुद्दा और 370 हटाने की बात कही, वो अलग बात है कि सरकार बनने के बाद वो इन मुद्दों से भटक जाते हैं, एक अलग विषय। अब जहाँ तक अयोध्या के अंदर महंत ज्ञानदास जी का के द्वारा ये मस्जिद की बात जो है, इसमें मैं राजनीति नहीं देख रहा हूँ। ये तो एक सद्भावना की बात है, गंगा जमुनी तहजीब की बात है। और अगर कोई भी संत किसी मस्जिद का पुनर् पुनरुद्धार करता है, जीर्णोद्धार करता है, मैं तो चाहूँगा बल्कि अपने मुस्लिम धर्मगुरुओं से मैं दरख्वास्त करना चाहूँगा कि वो भी ये पहल करें जिससे हिंदुस्तान की सियासत चाहे कहीं जाए, लेकिन हिंदुस्तान की जो तहजीब है, हिंदुस्तान की जो परंपरा है, वो कम से कम कायम रहे।
यानी आपको लगता है कि जो।